नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है ग्यांटेव चनल पे आज हम बात करें नोकरी छोड एक लाख में सुरू किया बिजनस और दो साल में बन गया क्रोड़ पति नोकरी छोड बिजनस सुरू करने का रिक्स बहुत कम लोगी उठाते हैं लेकिन जो ऐसा रिक्स उठाते हैं उनको बिजनस में सफलता जरूर मिलती है कुलकता के रहने वाले दीपक अगरवाल की कहानी कुछ ऐसा ही है सुछ नौ बज़े से लेकर पांच बज़े तक की नोकरी से उप चुके अगरवाल ने सतर हजार रपे महीने की सेल्फरी वाली अच्छी खासी नोकरी छोड़ दी और खुद का बिजनस सुरू कर दिया अपनी लगन के दम पर यह सक्त महत दो साल में कोड़ पती बन गया दीपक अगरवाल ने मनीभासका.com से बाचीत में कहा कि कॉमर्स में एजुकेशन के साथ उन्होंने CSEM के से पढ़ाई की 2010 में उन्होंने ग्रेजुएट के बाद व फिर वन वन एल्स शिल्यूशन की सुरुआत की सुरुआत की और दीपक जानते हैं दीपक की संदार सफल के बारे में तो दोस्तों यह वीडियो साथ बने रहे एक लाग से सुरू क्या बिजनस दीपक ने जब नोकरी छोड़ी तब उनकी 70,000 रुपे ती नोकरी छोड़ने पा रहे थे उन्होंने अपने क्लाइंट को डाटा बेस के फैयादे के बारे में बताया उन्हें बताया कि कस्टमर का कॉंट्रैक्ट नंबर और आड़ी इमेल इंडेक्स का डाटा बेस बनाना कि इतना जरूरी है उन्होंने खूद की बचत के लिए एक लाग रुवे की र अपने क्लाइंट के लिए उन्हें कस्टमर को एसमेस बेज कर नए ओफर्स और सर्विस के बारे में जनकारी उपलग करा दिया एक सो साथ कैरेट के एक एसमेस का चार्स बारे पैसा होता है एक रोड के पार हुआ टरनोंबर पहले साल कंपनी का टरनोंबर 32 रुपे के क्लाइंट बेस बढ़ने पर दीपक ने अपने ओफिस घर में सिफ्ट किया और कोलकाता के लाल बाजार में 20,000 रुपे महीने पर एक ओफिस का किराय ले लिया 2015-16 में उनके साल में 2500 क्लाइंट के साथ कंपनी का टरनोंबर 1 क्रोड रुपे के पार हो गया कंपनी में ग्रो दीपक ने बताया कि वो बिजनस को अन्य शेहरों में बढ़ाने के उद्देश से वन एक स्लूशन की फ्रचाइंजी देना सुरू किया है कंपनी के फ्रचाइंजी के लिए चार लाख रुफेक खर्च करने होंगे यहां रिफंड रिफंडबल सिक्योर्टी डिपॉजिट के तोर पे लिया गया है फिलाल कंपनी के पास एडिदास एच यूएल तनिश्क पीजा हट शोपर स्टॉक बाटा जैसी नामी कंपनिया है कि क्लाइंट है दीपक का लक्ष इस साल कंपनी का टॉन वर्ट पांच लाख रुपे के पार करना है तो दोस्तों अगर आप लाइ अगर आप कुछ करना चाहते हैं लाइफ में उचाईयों को चुना चाहते हैं तो कुछ आपको डिसीजन लेना पड़ेगा थैंक्यू वेरी मच फ़र वाचिंग इस वीडियो